हेलो सिविल इंजिनियर्स मैं हूं संदीप सिंग प्रोफेशनल एस्टिमेशन एंड बिलिंग इंजिनियर्स और आप सभी एंजिनियर्स के लिए कॉर्परेट टैनर एंजिनियर्स मैं आप सभी का रिंफोर्स ट्रेनिंग इस्ट्यूट फोर सिविल इंजिनियर्स के निए सरहाइश करो कि जो ब्रिज में आपको जो पीयर दिया है वह पीयर क्या होता है उसका किस तरह से सक्षाइड करते हैं यह मैं आपके साथर्थ करूंगा जो हमारे पिरिएस सेशन वा था क्योंकि आपको प्ता यह ब्रिच का सीरी चल रहा है में क्या होता है तो हमतीर की analysis किस तरह से होता है, approach lab क्या होती है, उसका analysis किस तरह से करते हैं, यह सारी चाहिए हम अपने previous sessions में analysis कर चुके हैं, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है, तो आप हमारे YouTube चैनल पर जाके देख सकते हैं, अगर आपको अच्छा लेगे तो आप उसे like करिए, और ह subscribe करिए, चलिए फिर हम आज का session start करते हैं, तो आज के session हम क्या discuss करने वाले हैं, peer, तो यह आप देखेंगे, यह आपको एक major bridge का पूरा drawing दे रखा है, इस drawing में आप ध्यान से देखेंगे, तो आपको पता है, मैंने आपको previous sentence में ये बताया है, कि bridge के दौनो ends पे क्या होता है आपका abitment होता है, जहां से bridge start होता है, और जहां पे bridge जाके खतम होता है, तो दौनो ends पे हमारा क्या होता है, abitment होता है, और उन दौनों abitment के बीच में जितने भी आपके vertical member होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, peers बोलते हैं, तो आप देखेंगे, तो कुछ इस तरह से आप और यहां पे आपका bridge के दूसरे end पे यह abitment दे रखा है, क्या A2, और इन दौनों abitment के बीच में जितने भी peers हैं, वो आपको दे रखेंगे, यहां पे आपको peer P1 दे रखा है, और जो आपका peer P1 दे रखा है, उसका challenge भी दे रखा है, यहां पे आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, यह आपको challenge दे रखा है, कि कितने challenge पे आपका abitment बनेगा, जो abitment का center line आएगा, वो कितने challenge पे आएगा, वो आपको दे रखा है, 138 km और 358 मीटर, और यह आपका 12 मीटर का span है, तो आप इसमें add कर सकते हैं, 12 मीटर तो यह कितना हो जाएगा, आपका 138 km और 370 मीटर challenge पे यह आपका pier 1st बनेगा, इसके बाद आपको यह pier 2nd दे रखा है, यह आपका pier 3rd है, और यह आपको यह pier 5 दे रखा है, और यह आपका pier 6 है, तो आप इसमें देख सकते हैं, कितने pier आ रहे हैं, हमारे 6 pier आ रहे हैं, आपके every 12 मीटर पे आपको pier यह किस तरह से दिखेगा, तो हम इसके plan की बात करते हैं, तो plan में आप देखेंगे कि pier किस तरह से दिखेगा, यह देखेंगे, आपको plan का pier दे रखा है, आपका जो pier है, वो plan में कैसे दिखेगा, वो आपको यहाँ पे दे रखा है, तो इसमें हम ध्यान से देखेंगे, तो आपको समझ में आएगा, यह क्या है, आपका एक ट्रेपोजोडल फाउंडेशन है, जैसा कि मैंने आपको बताया तो पिछले सेशन में कि आपका बिरिज में क्या होता है, ओपन फाउंडेशन होता है, और डी फाउंडेशन भी होता है, लेकिन इस प्रोजेक्ट में क्या है, ओपन फाउंडेशन है, और ओपन कि pear होता क्या है, peer basically एक आपका vertical member है, और आप बोले, peer आपका क्या होता है? sub-strructure होता है, जिसका काम क्या होता है? superstructure से जो load आ रारा है, उसको foundation में transfer करना, मैंने आपको पहले भी बतायाै, bridge में तीन part होता है, एक आपका foundation होता है, एक आपका सब इस्ट्रक्शर होता है एक आपका सुपर स्ट्रक्शर होता है तो पीर आपका वर्टिकल मेंबर है जिसका क्या काम है सुपर स्ट्रक्शर से जो लोड आ रहा है उसको किस में ट्रांसपर करना फाउंडेशन में ट्रांसपर करना तो यह आप देखेंगे आपको क्या दे र रखा इस तरह से यह आपका PCC आएगा और उसका ठिकनेस आपको ऊपर दे रखा है 100 अम का ठिकनेस है और इसके बाद देखेंगे आपका यह जो पीर का जो foundation आपको दे रखा है पीर के foundation में आप देखेंगे इस तरह से यह आपको pure का foundation दे रखओ है, तो इसका आपको length भी दे रखओ है, breath भी दे रखओ है, आप देखेंगे तो आपको आपको चीज़ा है, समझ में आएगे, यह देखेंगे, जो आपका यह peer का foundation, उसका length दे रखओ है, 7500 mm और इसका जो ब्रेथ है वो आपको कितना दे रखा है 6500 mm तो यह क्या है इसका बॉटम का प्लान दे रखा है अब यह ट्रेफोजोडल है तो इसका कुछ टॉप प्लान भी होगा यह आपका टॉप प्लान दे रखा है आप ध्यान से देखेंगे तो समझ आएगा यह आपका टॉप प्लान दे रखा है जो इस ट्रेफोजोड फांडेशन का जो टॉप प्लान है बॉटम प्लान का लेंथ क्या होगा ब्रित क्या होगा वो मैंने आपको बता दिया है लेकिन यह टॉप प्लान है टॉप प्लान का आप लेंथ देखेंगे तो यह आपको दे र यह दिखेंगे, 3,150 mm आपको यह जो टॉप प्लान इसका लेंद दे रखा है, और इसका बृथ भी आपको यहाँ पर दे रखा है, यह आपको बृथ दे रखा है, बृथ कितना आपको यह 950 दे रखा है, तो वो चीज़ है, अब इसके उपर आपका क्या आ रहा है, पीर आ रहा है, जो पीर है, वो कैसा पीर है, यह pier आपका क्या है? rectangle come circular pier है कौन सा pier है? rectangle come circular pier है जो इस अप ट्रेपोजिल फांडेशन के उपर आएगा अब हम rectangle come circular pier क्यों provide करते हैं? mostly आप bridge में जो भी pier's देखेंगे न वो आपको हमेशा circular form में ही मिलेंगे इस तरह से इससे क्या होता है? क्योंकि आपका river है river में आपकी इस तरह से waves आती है जो आपकी waves आती है, उससे क्या होता है? current का formation होता है तो वो क्या करते है? concrete को effect करते हैं वहां से concrete आपका effect होगा तो हम लोग क्या करते है? इस तरह से circular बना देते हैं तो circular बनाएंगे तो इस तरह से जो आपका water है फ्लो के निकल जाएगा, तो concrete को effect नहीं करेगा, तो यह आपको क्या दे रखा है, इसका plan दे रखा है, अगर आप इसका section देखेंगे, तो हम इसमें दो section आपको दे रखें, एक आपका length के along section है, एक आपका breadth के along section है, तो सबसे पहले आप इसका breadth के along section देखेंगे, तो क्या-क्या चीज़ें दे रखेंगे, आपको समझ आएगा, यह देखेंगे, यह देखेंगे, यह पूरा breadth के along आपको section दे रखेंगे, पूरे foundation का width, peer और आपका peer cap, यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे, तो आपको यह पूरा foundation दे रखा है, यह देखेंगे, आपको यहाँ पर यह river का bed level दे रखा है, यह क्या है, आपको यह river का bed level दे रखा है, उसके नीचे आप यह part देखेंगे, तो आपको यह क्या है, आपको नीचे यह PCC दे रखा यह देखिंग आपको यह नीचे क्या दे रखा यह पेसीसी दे रखा है यह निचे आपको पीजीसी आ रहा है और उसकी उपर आपका क्या है यह ट्रेफॉसीरल फाउंडेशन है यह आपको इस तरह से तो आपको कितना दे रखा है यह डूले में अउनूट को ने बाहने रिपांधी और यहां पर आप देखेंगे, आपको यह 75 mm दे रखा है, वो क्या चीज है, जो आपका ट्रेपोजियल फाउंडेशन है, उस फाउंडेशन का पियर के फेस से कितना आपसाइट होगा, वो आपको दे रखा है 75 mm, दोनों साइट होगा, दोनों साइट के बेसिकली आपका चारों साइट ही होगा, पियर से आपका जो ट्रेपोजियल फाउंडेशन है, उसका जो टॉप एरिया है, उसका जो आपसाइट होगा, वो 75 mm होगा, दोनों साइट होगा, और यहां पर आपको देख सकते हैं, जो आप आपको पीर दे रखा है और इसके उपर आप देखेंगे तो आपको क्या है यह आपका पीर कैप आ रहा है तो पीर कैप आप देखेंगे इस तरह से यह आपको पीर कैप आ रहा है यह क्या है आपका पीर कैप है जो आपका पीर कैप है वो क्या करेगा आपका वो भी आपका जो यह पीर है उससे extend करेगा, केतना extend करेगा, 550 mm दोनों साइट, तो यह आपका क्या है, पूरा peer cap का, ब्रित हो जाएगा, 550 प्लस 800 प्लस 550, तो आपका यह 1900 आपका peer cap का, कितना हो जाएगा, ब्रित हो जाएगा, और इस peer cap का, जो, आपका जो depth होगा, वो कितना होगा, यह आपको देर, 500 आपका, उपर वाला portion है, जो की rectangle होगा, और 500 आपका क्या है, नीचे वाला portion है, जो ट्रेपेजियम होगा, जो आप यह उपर वाला 500 देख रहे हैं, यह वाला, यह क्या है, आपका rectangle होगा, throw out peer cap, और जो नीचे आप आप देख रहे हैं 500 यह आपको इस ब्रित के along section में क्या देख रहा है rectangle देख रहा है लेकिन अगर आप इसको length के along section देखेंगे तो आपको यह क्या देखेगा trapezium देखेगा वो भी आपको यह 500 आउम दे रखा है और इसके ऊपर आपका pedestal आएगा इस तरह से यह देखेंगे pier cap के ऊपर आपको यह क्या दे रखा है pedestal दे रखा है और pedestal के जस्ट ऊपर आप यह देख रहा है यह आपको bearings दे रखेंगे के लिए मैं आपको अलग से session complete bearing का session लाँगा जिसमें मैं आपको discuss करेंगा कि bearing क्या होती है उसका क्या function होता है और कितने tabs की bearings होती है वो मैं एक different session में discuss करेंगा इस bearings के ऊपर आपको क्या आएगा graders को place किया जाएगा तो harder किस तरह से आएगे वो भी आप देख सकते हैं मैं कि कि इस तरह से आपके गर्डंव आएगे हैं यह आपका एक गर्डर जोिस साइट जा एक इस तरह से और एक दूसरा furtherive है वह आपका किस साइट से धूसरी साइट जाएगा इसलेakat तो एक आपका girder इस साइड है और एक girder आपका इस साइड जाएगा तो इस तरह से ये पूरा arrangement होता है तो अभी हमने जो पीर देखा है वो क्या देखा है विरित के along section cut करके देखा है अगर आप इसका length के along section cut करेंगे तो आपको ये proper आपर तरह से देखा ही देगा कि इसका actual में सेप क्या है पीर कैप का तो वह मैं आपको दिखानी कोसेश करता हूं किस तरह से देखेगा ये देखेंगे ये क्या ब्रित के along section है देखेंगे आपका आपको पूरा length के along section दे रखा है अब ये आपको जो length के along section दे रखा है उसमें आप बुलकुल clear तरह से देख सकते हैं आपका जो पीर कैप है वो किस तरह से दिखाई देगा वो चीज़ है यहाँ पे आप देखेंगे बाकी सारी चीज़ सेम रहने वाली है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा वही आपका ये length है ये देखेंगे आपको जो आपका पीर कैप का जो आपका जो पीर कैप है उसका जो foundation है वो आपको से हम आपको से हम दे रखा, यह length आपको से ऐम दे रखा, 7500 mm, और बांकि चीज़ें आपको से हम दे रखें, आपका height भी से हम दे रखा है 1000 mm, but this is this rectangle portion, घरा, जो आपका ते इप डेल पोरशन बन रहा है, benefits धेड़ार सेक्षिन बन रहा है उसका आपको जो height वो आपको 600 दे रखा है आपका यह पीर से आपको offset होगा हो भी आपको से हम दे ह् रखा लेकिन इसके ऊपर आप देखेंगे तो नहीं आपका क्या length के along सेक्षिन इसके आप इसके आपको referred सही इससे देख सकते हैं कि किस तरह से चीजा होगी, यह देख किस तरह से पेर आ रहा है यह इस तरह से कुछ यह बनेगा यह आपका TRIPEGEM सेप में है और इसके ऊपर यह आपका और इसके ऊपर आपका यह Rectangle लाएगा इस तरह से हाँ तो आप देखा है जो नीचे वाला जो टैपड पार्ट है वह कितना है वह आपको 500 का दे रखा है तो आपको लन्थ के अलॉंग सेक्ष्ण में ये सारी चीजे पता चलेंगी जब आपको पास ड्राइंग होता है तो आप उसको सभी तरह से analysis करिए कि जो आपका drawing है, जो आपका structure है वो plan में कैसा देखेगा आपको उसका L section कैसे देखेगा आपका breath के along section कैसे देखेगा तब ही आप उसको proper तरह से analysis कर पाएंगे और quantity को take off कर पाएंगे इसके बाद देखेंगे आप इसको उपर आपके pedestals भी आ रहा है, pedestals भी आप देख सकते है यह देखेंगे, उपर आपके pedestals आ रहा है यह आपका first pedestal है यह आपको second pedestal आ रहा है और यह आपका third pedestal आ रहा है और इसके उपर से आपके तीन girders आ जाएंगे, जिसके लिए मैं आपको एक बिल्कुल अलग सेशन लाँगा, जिसमें हम किवल girders की बात करेंगे, कि कितने types के girders होते हैं, क्या-क्या चीज़े होती हैं, वो चीज़े, I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, कि drawing में PR को किस तरह से analysis किया जाता है, PR के foundation को किस तरह से reading करेंगे, और उसके बाद फिर हम लोग concrete work की बात करेंगे, कि concrete work किस तरह से analysis होता है, और उसके बाद फिर हमारा bridge का BBS का series आएगा, तो सारी चीज़ें आपको sequence-wise ही मिलेंगी, अगर आपको ये major bridge का drawing reading करने का series अच्छा लग रहा है, आप चीज़ें समझ पा रहा है, तो आप इसे like करिए, अपने friends के साथ, अपने fellow civil engineers के साथ इसको share करिए, तो आपको इसी तरह से as per need और as per demand of construction industry, quality content मिलता रहेगा, okay, thank you so much for supporting us and increasing our RKST team and stay tuned for next video, thank you.